नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का आज की इस बड़ी खबर में। और बड़ी खबर की शुरुआत EVM के मुद्दे को लेकर। EVM का मुद्दा एक बार फिर सवालों के कटघरे में आ गया है। जी हां, चुनाव नजदीक आए नहीं कि विपक्षी पार्टियों ने EVM पर बवाल मचाना शुरू कर दिया। EVM पर तमाम तरह के सवाल खड़े करने शुरू कर दिए हैं और सवाल ये उठ रहा है कि क्या EVM के जरिए बीजेपी चुनाव जीतने की कोशिश कर सकती है और क्या EVM का सहारा लेकर बीजेपी बड़ा बदलाव करने की कोशिश करेगी। दरअसल मौजूदा समय के अंदर ये देखा जा रहा है कि EVM पर सवाल खड़ा होना ये बताता है कि विपक्ष ने पहले भी EVM को लेकर कहा था और बाकायदा उसकी सच्चाई भी दिखाई थी, लेकिन अब क्या EVM पर जो बात कही जा रही है कि EVM से चुनाव बंद होना चाहिए, क्या वो बंद होगा? नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का आज की इस बड़ी खबर में। और बड़ी खबर की शुरुआत EVM के मुद्दे को लेकर कर रहे हैं। दरअसल EVM पर जो है विपक्षी पार्टियां ये सवाल खड़ा कर रही हैं कि EVM के जरिए बीजेपी चुनाव जीतने की कोशिश करेगी, इसलिए EVM से चुनाव बंद होना चाहिए पूरी तरीके से। हालांकि जनता भी ये कहती है कि EVM में गड़बड़ियां कहीं ना कहीं होती है, क्योंकि जिस तरह से हम देखते हैं कि जनता का रुझान विपक्ष की तरफ रहता है, जनता विपक्ष को सपोर्ट समर्थन की बात करती है और जब नतीजे आते हैं तो उलट तस्वीर होती है। यूपी में विधानसभा का चुनाव हुआ और उसमें देखने को मिला किस तरह से EVM में गड़बड़ घोटाले की बात कही गई। ये समाजवादी पार्टी ने कहा था और समाजवादी पार्टी ने कई वीडियोस दिखाई भी थे। हाल ही में उत्तर प्रदेश के अंदर दो सीटों पर चुनाव हुए, जिनमें रामपुर और आजमगढ़ की सीट थी और इन दोनों सीटों पर भी EVM को EVM में हेरफेर की बात सामने आई थी। तो यहाँ पर सीधे तौर पर देखा गया कि EVM में जो हेरफेर की बात निकलकर सामने आई है वो कितने बड़े हद तक सही है ये तो हम नहीं कह सकते, लेकिन ये काफ़ी समय से जो कहा जाता रहा है कि EVM से चुनाव बंद होने चाहिए, बैलेट पेपर से चुनाव होने चाहिए और अगर बैलेट पेपर से चुनाव होते तो चुनाव सही तरीके के होंगे, निष्पक्ष तरीके से होंगे, इसकी भी क्या गारंटी है। हालांकि विपक्ष का काम है सवाल खड़ा करना, विपक्ष का काम है आरोप प्रत्यारोप करना, लेकिन कहीं ना कहीं मौजूदा समय के अंदर चुनाव से पहले इस तरह का मुद्दा जो उठा है, इलेक्शन कमीशन क्या कुछ बड़ा आ, जो है इस पर अब, आ, अपना बयान दे सकता है या क्या कुछ इलेक्शन कमीशन की तरफ से बात आ सकती है, वक्त ज़रूर बताएगा। लेकिन जनता को क्या लगता है, EVM से चुनाव बंद हो जाना चाहिए? EVM से अगर चुनाव बंद होगा तो विपक्ष वाकई चुनाव जीत जाएगा? आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।